चलिए दोस्तों नमस्ते स्स्रीकाल अधाबतों मैं हूँ आपका दोस्ट और होस्ज नील सैनी आगे आगे हूँ आपके लिएक और वन बीच की इन्वेंटरी लेके यहां पर दोस्तों मारे पास वन बीच के भी है डेड़ बीच के भी आजी हां डेड़ बीच के दोस्तों कभी आपने देखा ही नहीं होगा रेर इन्वेंटरी है बिल्कुल एरपोट रोड के साथ सेक्टर 126 मे और जो हमारा चंडीगर दोस्तों रोड है चंडीगर रोपर रोड और बिल्कुल उसके पास भी पड़ता है अगर कैमरा में आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा दें यहां से आपको एरपोट रोड भी वीजिवल हो जाएगी हमारे गिल्को के दोस्तों अपार्टमेंट भी वीजिवल हो जाएंगे तो यह आपको गिल्को के अपार्टमेंट में दिखाने के कोशिश करता हूं और यह देखिए दोस्तों यह गिल्को के अपार्टमेंट आ जाते हैं तो बल्कुल इसी के साथ यह सटा हुआ एरिया रहने वाल है तो आप अगर दोस्तों वन सबसे पहले आपको यहां पर फ्रंट में मिल जाती है बालकनी नाइन इंटू 3 इसका साइज रहने वाला है और जैसा आप दोस्तों यह वन भीज के देख रहे हैं ऐसा ही आपको डिलिवर होने वाला है फिनिशिंग इसकी होजे कि दोस्तों यह देखिए आपको मैच दोर रहने वाला है और यह देखिए यह आगे हम अपने वन भीज के के अंदर तो सबसे पहले हमारा आ जाता है सिटिंग एरिया और अगर मैं सिटिंग एरिया के साइज की बात करूं इसका साइज रहने वाला है आपका 12 इंटू 10 का तो आप देखिए यहां पे भी आपको अपको यह बाल से जाता है तो आपको वह देखाओंगा तो उससे पहले देखिए हमारा यह किचन और मैं किचन की साइज की बात करों चैज है तो जैसी किचन देखने आपको यह ऐसे ही मिलने वाली है आपको यह दोस्तों मॉड़लर नहीं मिलेगी यह बिल्गुल एज इस आपको यह किचन मिल जाएगी नीचे आप देखरों डबल चाल मिल जाती है यहां पर आपको विड़ो मिलती है वेंटिलेशन के लिए तो बिल्कुल किचन के साथ ही हमारा आते दोस्तों बालकनी तो चलिए आपको दिखाता हूं बालकनी का व्यू और यहीं से कनेक्टेड हम मिल जाता है दोस्तों एरपोर्ट रोड मिल जाती है बिल्कुल वाकिंग डिस्टेंस पे अगरे कैमरा में आप और थोड़ा से दिखाने कोश्च करें यह गिलको के अपार्टमेंट भी मिल जाते हैं तो आप सोची रहे हैं कि तो कितना पास है यह एरपोर्ट रोड से तो बहुत अच्छी ऑपर्चुन्टी दोस्तों ऐसी लोकैलिटी ऐसी अमेनिटिस के साथ गेटिट सुसाइटी में आपको यह इन्वेंटरी मिलने वाली है और यह देखिए बहुत बड़ी बालकनी यहां देखिए और यहां भी मैं अगर बात करूं यह अगें दोस्तों आप इस कॉर्णर की इन्वेंटरी है तो बहुत अच्छी ऑपर्चुन्टी है इसको एक बार जरूर चेक करें आईए चलते हैं फिर हमारे बेडरूम के अंदर और यहां से आ गया हमारा बेडरूम और अगर मैं इस बेडरूम के साइज की बात करूं इसका साइज रहने वाला ह 11 x 10 का तो यह देखिए यहां पर अगेन आपको विंडो मिलती है वेंटिलेशन के लिए और वही हमारी बालकनी जो कनेक्टेड है इस बेडरूम के साथ और यह आगया हमारा बहुत बड़े साइज का वाश रूम तो आईए चलते हैं वाश रूम के अंदर और इस वाश है 9 x 6 का यहां पर आपको विंडो मिलती है वेंटिलेशन के लिए और यह देखिए पूरा रेडी तो मूव इंवेंटरी है सब कुछ आपकी टैप, सेंटरी वेर, सेंटरी फिटिंग सब कुछ इंस्टॉल हो चुका है करना क्या दोस्तों आप इसको इबर ज़रूर विजि चेक भी कर लें और अगर हमारा चैनल हुब तक सब्सक्राइब ने करना तो जल्दी से कर लें ताकि आप आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके और हमारा वट्सेप चैनल, फेस्बूप पेज, इंस्टा पेज, उसके लिंक आपको नीचे डिस्सेक्शन बॉक्स में मिल चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो इस दिक साथ जय हिन जय मरत